हेलो एवरीबॉडी, सभी साथियों को राम राम, नमस्ते, हाय, हेलो, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी ठीक ठाक होंगे, तंदुरुस्त होंगे और आप अपने परिवार के साथ सेफ होंगे। दोस्तों, SSC की तरफ से एक नई अपडेट आई है और अच्छी पहल शुरू की गई है। यदि आप जानना चाहते हैं SSC ने क्या नया काम किया है और किस तरीके से वो बेनिफिशियल होगा, यदि आप जानना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। और यदि आपने अभी तक Knowledge TV DESI TAAU YouTube channel को SUBSCRIBE नहीं किया है तो आप SUBSCRIBE कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर हर रोज़ आपके लिए जॉब और जॉब से जुड़ी अपडेट सही समय पर मैं लेके आता रहता हूँ। वीडियो को LIKE नहीं किया तो LIKE कर दीजिएगा, आपका एक LIKE मुझे नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन आप तक पहुँचाने के लिए प्रेरित करेगा। और आज विश्वकर्मा दिवस है तो आप सभी को राम राम जी, नमस्ते, ठीक है। और, और भाई दीपावली का जो त्योहारों का सीज़न था आपका बहुत अच्छे से बीता होगा, निपटा होगा। और अब दोबारा से अब जो आपने दो तीन दिन का ब्रेक लिया, रेस्ट लिया, वापस अपनी पढ़ाई की तरफ आ जाइए। तो यहाँ पे SSC की तरफ से क्या अपडेट आई है दोस्तों, अब जब SSC के एग्ज़ाम होंगे, जैसे अभी आगे SSC GD का एग्ज़ाम है और SSC MTS के एग्ज़ाम अभी चल रहे हैं, आगे और भी एग्ज़ाम होंगे बहुत सारे, CHSL के, CGL के, तो ये आपके ऑनलाइन एग्ज़ाम होते हैं। अब क्या है, अब केवल एंट्री पर बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन होती है, ठीक है। अब क्या करेगी SSC, जब बच्चे का एग्ज़ाम कंप्लीट हो जाएगा और वो जब वो सेंटर से बाहर निकलेगा तब उसकी दोबारा से बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन हुआ करेगी। इससे क्या है, जो बीच में चीटिंग वगैरह होती है उससे बचा जाएगा, जो सीटर बैठते हैं उससे बचा जाएगा। तो मेरे हिसाब से SSC ने जो डिसीज़न लिया है बहुत अच्छा लिया है, सराहनीय है। और आपके हिसाब से आपको क्या लगता है कि एग्जिट पे और जब एंट्री करते हैं दोनों जगह पे बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन का सिस्टम हो जाएगा तो ये कितना हेल्पफुल रहेगा एक फेयर भर्ती को करवाने में, ठीक है। तो मेरे हिसाब से तो अच्छी चीज़ है। आप अपनी जो भी राय है आप COMMENT बॉक्स में बता सकते हैं। और SSC GD के लिए, सॉरी SSC, SSC GD के जो भी एग्ज़ाम है 16 तारीख से, तो यदि आप उनके लिए SSC के पुराने पेपर पढ़ना चाहते हैं, SSC की ऑनलाइन टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाहते हैं, या SSC के जीएस के 10,000 क्वेश्चन पढ़ना चाहते हैं तो KTDT online education app पर उपलब्ध है, आप ज्वाइन कर सकते हैं, आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगे, ठीक है। आपकी इच्छा है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक से आप ऐप डाउनलोड कर सकते हैं और इन टेस्ट सीरीज़ को, पीडीएफ को ज्वाइन कर सकते हैं। आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद। भगवान करे आप सभी का समय शुभ रहे।